क्वेश्चन नंबर 1.16, ये भी गॉस थ्योरम से रिलेटेड क्वेश्चन है और इसमें आपका गॉस थ्योरम का कंसेप्ट थोड़ा सा इन्हेंस हो सकता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपको कुछ सीखने को इसमें नया भी मिलेगा। Now what is the net flux of uniform electric field of exercise 1.15। देखिए एक्सरसाइज 1.15 का मतलब ये है कि 1.15 जो क्वेश्चन था उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू कितना गिवन था, that was 3 into ten to the power three I cap, ये वैल्यू हमको गिवन था, ठीक है ना। आई कैप का मतलब क्या हो गया, electric field is acting along X axis. Now this is X axis, this is Y axis and this is Z axis. तो इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू इस डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है, या यूँ कह सकते हैं कि ये हो गई इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस अगर आप बनाना चाहते हो तो। क्वेश्चन में बोलता है क्यूब रखा हुआ है जिसकी साइड है 20 सेंटीमीटर, क्यूब की साइड दे रखी है हमको 20 centimetre, oriented, uh, so that its faces are parallel to coordinate planes. अब कोऑर्डिनेट प्लेन का मतलब क्या है, देखिए सबसे पहले तो ये ध्यान रखो कि तीन एक्सिस होती हैं, एक्स वाई और जेड, तीन एक्सिस हो गई। इसी तरीके से तीन प्लेन भी होते हैं, एक प्लेन बनता है दो एक्सिस से मिलके, तो तीन प्लेन कौन से हो गए, एक्स वाई, दूसरा हो गया वाई जेड, तीसरा हो गया जेड एक्स। अब क्यूब में कितनी फेसेस होती हैं, 6। तो दो फेसेस जो होती हैं वो दो फेसेस जो हैं इस क्वेश्चन में वो एक्स वाई को फॉलो कर रही हैं, उसके पैरेलल हैं, दो फेसेस वाई जेड के पैरेलल हैं, दो फेसेस जेड एक्स के पैरेलल हैं। अब यहाँ पे एक बात और सीखिए कि इलेक्ट्रिक फील्ड तो जा रहा है एक्स एक्सिस के अलोंग, एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर कौन सी एक्सिस होती है, वाई और जेड। तो ऐसा कौन सा प्लेन है जो एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर है, वो है वाई जेड प्लेन, जिसको मैं, जिसकी जो बाउंड्री है या फेसेस है मैं शेड कर रहा हूं। ये देखिए, ये क्यूब की वो फेस है जो वाई जेड प्लेन के पैरेलल है, ये क्यूब की दूसरी फेस है जो वाई जेड प्लेन के पैरेलल है। इसका मतलब क्यूब की ये दोनों फेसेस जिनको शेड किया गया है ये इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर हैं, वाई जेड प्लेन के पैरेलल हैं लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर हैं। अब दूसरी बात, एरिया वेक्टर कैसे होता है, प्लेन के परपेंडिकुलर, यानी कि जो फेस हमने कंसिडर करी उसके परपेंडिकुलर जो लाइन होती है दैट इज एरिया वेक्टर। और एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक फील्ड आपस में कैसे हो गए, पैरेलल, तो थीटा की वैल्यू कितनी हो गई, 0 डिग्री, ठीक है जी, 0 डिग्री, नंबर 1। दूसरी बात ये आती है कि बाकी जो दो एक्सिस हैं, वाई जेड को छोड़ दो तो जेड एक्सिस के अलोंग जो जेड और एक्स एक्सिस, जेड और एक्स जो प्लेन, जेड एक्सिस और एक्स एक्सिस जो मिलकर ये जो प्लेन बना रही हैं उनके जो पैरेलल, अ, जो फेसेस होंगी वो इस तरीके से होंगी। गौर से समझिएगा इस बात को। ये होगा, ये नीचे वाला होगा। अब ये वाला केस भी कंसिडर नहीं होगा, ये वाला केस भी कंसिडर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड इसके पैरेलल हो गई। अब अगर कोई फेस आप लेते हो, इसको समझने की कोशिश ऐसे करो कि अगर कोई फेस आप लेते हो, सरफेस आप लेते हो और इलेक्ट्रिक फील्ड उसके पैरेलल होके जा रही है, तो इसका मतलब it is not contributing anything towards flux, ठीक है ना। इसी तरीके से दूसरी वाली जो हमारी ये वाली हो गई, इसका नाम क्या दे सकते हैं हम, Y X, Y X plane के जो पैरेलल हैं उसमें से भी इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरीके से होके जाएगी, तो वहाँ पर भी फाइनल वैल्यू आपका फ्लक्स का कितना आने वाला है, zero. It is also not contributing towards flux. तो जो एक्स वाई प्लेन के पैरेलल दो फेसेस हैं उनमें से भी कोई कंट्रीब्यूशन नहीं मिलने वाला, जेड एक्स के जो पैरेलल जो हमारी फेसेस हैं उनमें से भी कोई कंट्रीब्यूशन हमको नहीं मिलने वाला। तो फ्लक्स का जो कंट्रीब्यूशन मिलने वाला है वो किससे मिलने वाला है, जो फेसेस वाई जेड के अलोंग हैं, यानी कि वाई जेड के पैरेलल हैं, क्योंकि वो एक्चुअल में इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर हैं। इतनी बात समझ में आ गई। अब यहाँ पर भी एक पॉइंट है, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड को जनरल वे में हम कंसिडर करें, ऐसे जा रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड, तो यहाँ वाला फेस जो है पहला फेस, इसको मैं फर्स्ट नंबर लिखता हूँ, इसको मैं सेकंड नंबर लिखता हूँ। जो पहला फेस है वहाँ से तो इलेक्ट्रिक फील्ड एंटर कर रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड जब एंटर करता है तो उसको बोलते हैं नेगेटिव फ्लक्स, और जहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर आता है उसको बोलते हैं पॉजिटिव फ्लक्स। अब आप ऐसे समझो, अगर चार लाइनें एंटर करेंगी तो चार लाइनें बाहर भी तो जाएंगी, तो अगर यहाँ पे नेगेटिव फ्लक्स आएगा, नेगेटिव फोर वैल्यू आती है, तो दूसरी साइड में क्या होगी, पॉजिटिव फोर वैल्यू, तो टोटल करोगे तो आंसर क्या आने वाला है, जीरो। चार फेसेस तो वो थी जो कंट्रीब्यूट कुछ कर ही नहीं रही थी, नंबर वन। दो फेसेस बची हमारे पास, दो में से भी एक का फ्लक्स आ गया पॉजिटिव, दूसरे का आ गया नेगेटिव, तो फाइनली आंसर आया कितना, जीरो। ठीक है ना, क्वेश्चन समझ में आ गया कि नहीं? थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर है, लेकिन इलेबोरेटेड वे में मैंने समझाने की कोशिश करी। हाँ, हो सकता है कि एक बार आपको समझ में ना आए तो दो तीन बार इस वीडियो को देख लीजिए, तो आपको ये चीज़ अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगी।